सादरम नमो नमः। मेरा नाम एकता, मैं ugc net sanskrit विषय की गाइड हूँ। आज मैं आपको वैदिक साहित्य के इतिहास के बारे में बताऊंगी। आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे, जिसमें वेदों के काल, संहिता साहित्य, संवाद सूक्त, संवाद सूक्त में उर्वा उर्वशी संवाद, यम यमी संवाद, सरमा पानी संवाद और विश्वामित्र नदी संवाद, और फिर ब्राह्मण साहित्य, आरण्यक साहित्य और वेदांग के बारे में पढ़ेंगे। वेदांग में शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष। तो सबसे पहले हम वेदों के बारे में जानते हैं। वेद विश्व के प्राचीन ग्रंथ है। वेद शब्द विद धातु ज्ञ प्रत्यय से बनता है, जिसका अर्थ है ज्ञान। प्राचीन काल में ऋषियों ने गहन अध्ययन से जो ज्ञान अर्जित किया था, उस ज्ञान को वेदों में श्लोकों और मंत्रों के रूप में लिखा गया। संहिता भी चार प्रकार की होती है। संहिता प्रसन्निकर्ष संहिता। संहिता के चार प्रकार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। फिर आता है ऋग्वेद में संसार की उत्पत्ति और वेद ज्ञान के बारे में बताया है और यजुर्वेद में यज्ञ के मंत्रों के विषय में बताया है। सामवेद को संगीत का जन्मदाता माना जाता है और अथर्ववेद में चिकित्सा के बारे में बताया है। वेद के विषय में अनेक मत हैं, जिसमें से एक मत ये है कि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास जी ने अपने शिष्यों को वेदों का विभाजन, अपने शिष्यों को वेदों के विभाजन की जिम्मेदारी दी। उस अब हम उनको आचार्य भी कहते हैं, तो उनके बारे में जानते हैं कि किस वेद के कौन से आचार्य हुए। ऋग्वेद के आचार्य पैल हुए और यजुर्वेद के आचार्य वैशंपायन हुए, सामवेद के आचार्य जैमिनि हुए और अथर्ववेद के आचार्य सुमंतु हुए। अब उनके ऋषियों के बारे में जानते हैं। तो ऋग्वेद के ऋषि हुए अग्नि, यजुर्वेद के ऋषि हुए वायु, सामवेद के ऋषि हुए आदित्य सूर्य और अथर्ववेद के ऋषि हुए अंगिरा ऋषि। तो कई बार प्रश्न ये पूछ लिया जाता है कि अथर्ववेद के ऋषि का नाम बताओ, तो आप बता सकते हैं कि अंगिरा ऋषि अथर्ववेद के ऋषि हैं। अब एक प्रश्न और बनता है कि आ, कौन से वेद का कौन सा ऋत्विक है। ऋत्विक वो होता है जिसको उस वेद का विशिष्ट ज्ञान होता है, जो ऋचाओं का पाठ करता है वो ऋत्विक होता है। तो ऋग्वेद के ऋत्विक है होता, यजुर्वेद के ऋत्विक है अध्वर्यु, सामवेद के ऋत्विक है उद्गाता और अथर्ववेद के ऋत्विक है ब्रह्मा। अब जब हमने हमें ऋग्वेद पता है, हमें वेद पता है कि चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, तो उनके उपवेद भी हैं। तो ऋग्वेद के उपवेद हैं आयुर्वेद, यजुर्वेद का उपवेद है धनुर्वेद और सामवेद का उपवेद है गंधर्ववेद और अथर्ववेद का उपवेद है अर्थवेद भी बोल सकते हैं इसको, शिल्प वेद भी बोला जाता है। अब हम शाखाओं की बात करते हैं। एक प्रश्न यहाँ से भी होता बना, बनाया जाता है कि कौन से वेद में कौन सी शाखा प्राप्त होती है, कौन किस वेद से कौन सी शाखा प्राप्त होती है। तो ऋग्वेद से शाकल और बाष्कल शाखा प्राप्त हुई, यजुर्वेद से माध्यन्दिन और काण्व शाखा प्राप्त हुई, शुक्ल यजुर्वेद से माध्यन्दिन और वार्ष्णेय शाखा हुई। इसको भी दो भागों में बांटा है, शुक्ल और कृष्ण। शुक्ल में माध्यन्दिन शाखा और यजुर कृष्ण पक्ष कृष्ण यजुर्वेद में काण्व शाखा। काण्व में तैत्तिरीय, मैत्रायणी, कठ और कपिष्ठल हुए। अब आता है सामवेद में। सामवेद में कौमुत, राणायनीय और जैमिनी शाखा हुई और अथर्ववेद की शौनक और पैप्पलाद शाखा हुई। अब हम बात करते हैं कि किस वेद में कौन सा ब्राह्मण है। ब्राह्मण ग्रंथ वो हुए जिन ब्राह्मण ग्रंथ वो होते हैं कि कौन से मंत्र का कहाँ प्रयोग हुआ है। इमं मंत्रम पठति पठेत की कौन से मंत्र का प्रयोग कहाँ पर करना है। तो ऋग्वेद के ब्राह्मण है ऐतरेय, कौशितकी और शांखायन। यजुर्वेद के ब्राह्मण है शतपथ, इसको भी दो भाग में बांटा गया है, यजुर शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद के ब्राह्मण है शतपथ और कृष्ण यजुर्वेद के ब्राह्मण है तैत्तिरीय। अब आती है बात सामवेद की। सामवेद के ब्राह्मण है तांड्य, षड्विश, सामविधान, आशय और उपनिषद। अब अथर्ववेद के ब्राह्मण है, अथर्ववेद के ब्राह्मण एक ही है, गोपथ ब्राह्मण। एक प्रश्न कई बार बन जाता है कि अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण कौन है, तो वो है गोपथ ब्राह्मण। अब हम बात करते हैं आरण्यक की। जंगल में बैठकर वेद के मंत्रों का वेद के मंत्रों को पढ़कर जिन्होंने विचार किया वो होते हैं आरण्यक। अरण्य होता है जंगल, जिन्होंने जंगल में बैठकर वेद मंत्रों को विचार किया वो आरण्यक होते हैं। तो ऋग्वेद के आरण्यक है ऐतरेय और शांखायन। शुक्ल यजुर्वेद के आरण्यक है बृहद आरण्यक और कृष्ण यजुर्वेद के आरण्यक है तैत्तिरीय। और सामवेद और अथर्ववेद में अरण्य प्राप्त नहीं हुए। तो अब हम बात करते हैं उपनिषद की। उपनिषद में ब्रह्म विद्या की चर्चा की गई है। ऋग्वेद के उपनिषद है ऐतरेय, शांखायन और कोतिश की। शुक्ल यजुर्वेद के उपनिषद है ईशोपनिषद, बृहद अरण्यक उपनिषद और यजुर्वेद के उपनिषद है कृष्ण यजुर्वेद के उपनिषद है छांदोग्य उपनिषद और केनो उपनिषद। और सामवेद के उपनिषद, अथर्ववेद के उपनिषद है प्रश्नोपनिषद, मुंडक उपनिषद और मांडव्य उपनिषद। तो प्रश्न कई बार ये बन जाता है कि उपनिषदों का प्रतिपाद्य विषय क्या है। उपनिषदों का प्रतिपाद्य विषय है ब्रह्म विद्या। तो आप ये बता सकते हैं कि ब्रह्म विद्या ही उपनिषदों का प्रतिपाद्य विषय है। तो अब हमने चारों वेदों के बारे में पढ़ा। मान्यता है कि प्राचीन समय में।
परमेश्वर ने मंत्रों को ऋषियों को सुन दिखाया था, उन्हें सुनाया था, इसलिए उन्होंने उन्हें श्रुति भी कहा जाता है, वेद को श्रुति भी कहा जाता है। ऋग्वेद के विषय में सबके अलग अलग मत हैं, तो जिनमें से एक मत है कृष्ण द्वैपायन व्यास जी ने वेद को चार भागों में विभक्त किया है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। एक एक आचार्य को एक एक वेद की जिम्मेदारी दी गई। तो हम हम सबसे पहले जानेंगे कि कौन से वेद के कौन से आचार्य हैं। तो ऋग्वेद के आचार्य हैं पैल और यजुर्वेद के आचार्य है वैशंपायन और सामवेद के आचार्य है जैमिनी, अथर्ववेद के आचार्य है सुमंतु। और अब आचार्य तो हमने जान लिया, अब हम ऋषियों को जानते हैं कि किस वेद को किस ऋषि ने सबसे पहले सुना या पढ़ा। तो ऋग्वेद को सबसे पहले अग्नि ऋषि ने जाना था और यजुर्वेद को सबसे पहले वायु ऋषि ने जाना। सामवेद के ऋषि हुए आदित्य, अथर्ववेद के ऋषि हुए अंगीरा। अब एक प्रश्न और भी बनता है कि कौन सा वेद का कौन सा ऋत्विक है, किस वेद का कौन सा ऋत्विक है। यज्ञ ऋत्विक वो होता है जो उस वेद को विशिष्ट रूप में जानता हो और वो ऋचाओं का पाठ करते हैं, वो ऋत्विक होते हैं। अब ऋग्वेद के ऋत्विक है होता, यजुर्वेद के ऋत्विक है अध्वर्यु, सामवेद के ऋत्विक है उद्गाता और अथर्ववेद के ऋत्विक है ब्रह्मा। अब हम बात करते हैं कि वेदों में कौन, वेदों का कौन सा ब्राह्मण है, किस वेद का कौन ब्राह्मण है। तो ऋग्वेद के ब्राह्मण हो ऐतरेय, कौशिकी और सांख्यायन। यजुर्वेद के ब्राह्मण है शुक्ल यजुर्वेद के ब्राह्मण है शतपथ और कृष्ण यजुर्वेद के ब्राह्मण है तैत्तिरीय। सामवेद के ब्राह्मण है तांड्य, षड्विस, सामविधान, आर्षेय और उपनिषद। अथर्ववेद के ब्राह्मण है गोपथ। तो कई बार प्रश्न बन जाता है कि अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण कौन सा है, तो आप बता सकते हैं कि गोपथ ब्राह्मण है एकमात्र ब्राह्मण। अब कई बार बात उठती है कि शाखा, अब हम चलो बात शाखाओं की बात कर लेते हैं। एक प्रश्न यहाँ से भी आ जाता है कि कौन से वेद में कौन सी शाखा होती है। तो ऋग्वेद में शाकर वाष्कल शाखा है और यजुर्वेद में माध्यंदिन, वार्ष्णेय, काण्व, मैत्रायणी, कठ और कपिष्ठल शाखाएं हैं और सामवेद में कौमुथ, राणायनीय और जैमिनीय शाखा है और अथर्ववेद में शौनक और पैप्पलाद शाखा है। अब हम आरण्यक की बात करते हैं। आरण्यक वो होते हैं जंगल में बैठकर वेदों को जिसने जिसने पढ़कर विचार किया हो वो आरण्यक होते हैं। तो आरण्यक है ऋग्वेद में आरण्यक है, ऋग्वेद के आरण्यक है ऐतरेय और शांखायन। शुक्ल यजुर्वेद के आरण्यक है बृहद आरण्यक और कृष्ण यजुर्वेद के आरण्यक है तैत्तिरीय। सामवेद और अथर्ववेद में कोई आरण्यक नहीं है।
अब आता है उपनिषद। इसके बाद हम पढ़ेंगे उपनिषद के बारे में। उपनिषद उपनिषद में ब्रह्म विद्या के विषय में ही बताया गया है। ऋग्वेद के उपनिषद है ऐतरेय और शांखायन और कौशिक की, और शुक्ल यजुर्वेद के उपनिषद है ईशो उपनिषद और बृहद अरण्यक उपनिषद। सामवेद के उपनिषद है छंदोग्य छांदोग्य उपनिषद और केनो उपनिषद। अथर्ववेद के उपनिषद है प्रश्नोपनिषद, मुंडकोपनिषद, मांडक्य उपनिषद। अब एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कई बार कि किस उपनिषद की उपनिषद का प्रातिपाद्य विषय कौन सा है, तो ब्रह्म विद्या है इसका प्रातिपाद्य विषय। इस प्रकार हमने चारों वेदों के बारे में जाना कि किसमें कौन से उनके ऋषि हैं, क्या उनके उपनिषद हैं, ऋग्वेदों की अब उनके कौन से उनके ब्राह्मण हैं, आरण्यक हैं।